अलेकुम जाकिर भाई, मेरा नाम तुशार शहा है, मैं जैन गुजराती हूँ सर, मैं सिविल इंजेनियर हूँ, कॉमर्स ग्रेजियोट हूँ और इंबिये की डिगरी होल्ड करता हूँ और पूर्णा में ऐसे प्रमोटर बिल्डर काम करता हूँ सर, मुझे आपके बारे में हमारे एक मुस्लिम फ्रेंट की तुरू मालूम पड़ा, उन्होंने आपका एक सीडी मुझे दिया, जो के वेज और नौन वेज के उपर आपका डिबेट था सर, और वो आपने जैन लोगों के साथ किया था, और मैंने देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा सर, और मैं तब से आपका फैन हुआ, तकरिबन पांच साल पहले, उसके बाद मुझे आप से जादा से जादा जानकारी कैसी मिले, यह मैं खोज रहा था, तो मुझे क्यू टीवी की बदर मैं पता चला, और मैं आपको क्यू टीवी पे देखना चलू कर दिया सर, उसके बाद में तो ह और सर, मैं यहां ब्रेक लेके बोलना चाओंगा, कि जितने भी जाइन प्रिंसिपल्स है, यह जो भी राइट सर, रितिवल जाइन लोग फालो करते हैं, यह बचपन से लेके आज तक मैं समझने में फेल रहा हूँ सर, एक भी उनका प्रिंसिपल मुझे लॉजिकली प्रिंसिपल मुझे मालूम पड़े, जो के आपके थू मालूम पड़े, 99.99% एकसेप्ट हो रहे हैं, ओ भी लॉजिकली सर, यहां दूसरी बात ऐसी हो रही है, कि पीस टीवी के बारे में मैं थोड़ा आपकी परमिशन से बात करना चाहूँगा, मेरी एक रेक्वेस्ट है आप से, कैना है टॉक सर? सवाल थोड़ा मुक्तसर करें, जी मुक्तसर ही है, नहीं असल में क्या है, बहुत सारे भाई खतार में खड़े हुए हैं, बहनें भी हैं, सब को मौका दीजिए, जाकिर साब को सुनने का, इसलिए प्लीज आप पहले अपने टॉपिक पर आजाए सर, ऐसा हुआ है कि पीस टीवी से मुसल्मान लोगों को तो बहुत फाइदा हुवता नजर आ रहा है, लेकिन उससे कही जायदा फाइदा, इसलाम के बगर जो मजब हैं, उनको होता नजर आ रहा है सर, इसका कारण मुझे जो ध्यान में आ रहा है, यह है कि इस टीवी टू बगर इसलामी मजब की जो किताबे हैं, उस पे रोशनी डाली जा रही है सर, और उन लोगों को यह मालूमात मिल रही है, कि उनके बुनवादी वसूल क्या है, उनके प्रिंसिपल्स क्या है, और आज जो नौन मुसलिम लोग है, उनमें एक हिम्मत आ रही है, कि वो उनके सो का और धरम गुरू को सवाल पुषने की ताकत रख रहे हैं, कि जो कुछ हम सुन रहे हैं, यह सही है है क्या, यह पुषने की हिम्मत आ रही है सर, और यह हिम्मत थोड़े दिन में बहुत बढ़ जाएंगी सर, इसे रोकना आप मुश्किल है, अब यहाँ पर प्राब्लेम यह आती है, कि पूर्णा में एक एरिया में पीस टीवी पूरी तरह से बंद हो चुका है, यह मेरी कंप्लेंट है सर, यह हम जो एरिया में रहते हैं, वहाँ पीस टीवी काफी महिनों से बंद है, अभी चलाने वाले भाई जो है, यह मुसल्मान है, और उनके अंडर में जो एरिया आता है, वो पूरा ही मुसलिम एरिया है सर, अब उन्हें प्राब्लिम क्या है, समझ में नहीं आ रही है, चैनल चलाने में, आस्ता चैनल चला रहे है, संसकार चला रहे है, फैशन टीवी 24 घंटो चला रहे है, ट्रें 24 घंटो चला रहे है, ट्रें पीस टीवी नहीं रहा है तो मुझे आप से एक रिक्वेस्ट करनी है कि आप वो भाई से बात करें और उन्हें ये कहे कि पीस टीवी चलाने में आपकी प्रॉब्लम क्या है क्योंकि कल एक भाई नहीं ये थोड़ी बात की लेकिन खुल के बात नहीं की आपने उन्हें कहा कि आप एक पाच-छे हजार की डिस्ट लगा दो पीस टीवी चल जाएगा सर पाच-छे हजार की डिस्ट चला लगाने वाले की ताकत पुना में 500 लोग रहेंगे 5,000 लोग रहेंगे लेकिन पुना में बहुत गरीब लोग है जो कि ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे और उनका हक है कि ये पीस टी जैसे मैंने कहा कि जैसे मैंने कहा कि जैन लोगों का एक भी प्रिंसिपल लॉजिकली मेरे समझ के बहार है और इस्लाम के जितने प्रिंसिपल मैंने सुने है 99% प्रिंसिपल मुर्जे लॉजिकली एकसेप्ट है सर जो एक प्रिंसिपल में थोड़ी गड़़ाट है वो मैं आपसे पूछने जा रहा हूं sir अगर मेरे से कोई गलती हुई तो please संभाल लेना sir मुझे तो मेरा ये है कि we are every human being is born with free will and we are here to test for the life to come here after ये एक principle है sir मुझे accept है मुझे कोई का इसमें ये नहीं है दूसरा principle है sir तकदीर का जहां मुझे थोड़ी गड़बड हो रही है तकदीर का principle जो मैं समझ रहा हूं और जो मैंने सुना है वो ये है कि जो अल्ला ने लिखा है करके आप कर रहे हो ये जुमला गलत है आप जो करने वाले हो वो अल्ला को मालूम है करके अल्ला ने रिखा है I hope I am right sir तो sir अगर जब free will का जो principle है तो ये तो इसके साथ टैली हो रहा है sir जबके मैं देख रहा हूं free will आप जो करने जा रहे हो यानि कि मुझे free will तो है करने में ये principle टैली हो रहा अब रहा principle test का अब जब अल्ला ने हमें यहां test के लिए भेजा है तो आप यहां कह रहे हैं कि आप जो करने जा रहे हो वो अल्ला को already पता है और उन्हें लिख के रखा है तो मुझे ये समझ में आ रहा है कि हम अखरत तक क्या करने वाले है यानि सब लोग जो जो है क्या करने वाले है यह अल्ला को पता है यह end result अल्ला को पता है ऐसा मुझे लग रहा है बिल्कुल सही I'm glad sir जो मैं समझ रहा तो सही समझ रहा था अब यहां बात यहां आ रही है कि sir अगर world cup cricket का result मुझे अगर final result मालूम है तो पूरा world cup मुझे देखने की ज़रत क्या है very good बहुत अच्छा सवाल लगता है कि आप बहुत peace tv देखते हैं आप भी देखता हूं sir आपने जिस तरीके से तकदीर को शौट में कहा यह sir बहुत कम मुसलमान या कह पाएंगे मुसलमान को भी यह problem में तकदीर क्या है मैच करने का कि free will and तकदीर बहुत कम मुसलमान कह सकते और आपने इतने बड़े मजमें में कहा मैं आपको conglomerate करता हूं आपको आखरी सवाल था कि अगर अल्ला को पता है sir I have not yet finished my question sir please हाजी हाजी sir यह तो एक पार्ट था question का दूसरा पार्ट यह है कि अल्ला को जब अगर मैं तो बनिया हूं sir मुझे मालूम पड़ा है कि Islam accept करके मुझे स्वर्ग मिलेगा या नर्क मिलेगा कुछ नकुछ तो मिलना पका है अब यह सब खेल में अल्ला को क्या मिल रहा है यह मैं जानना चाहता हूं sir बहुत अचा सवाल यह दूसरा सवाल है मेरा और तीसरा दूसरा सवाल का जवाब दूँगा तीसरा मत पूछे सर शॉर्ट है शॉर्ट है यह तो लोग मुझे कहेंगे फॉलो करो आपका फैसला हो जाएगा लेकिन जो जानवर एनिमल्स जो है एलिफाइंट्स यह जो जो भी जानवर है इनका फैसला अल्ला कैसे करने वाले है यह मुझे जानने की क्यूरा सुटिए अब देना चाहे दे सकते तीनों जवाब देंगा आपने बिल्कुल सही क्या तकदीर के बारे में आप पीछ टीवी देख रहे हैं वाज से मालूमाज सही मिली आपके तीन सवाला थे पहला सवाल थे अल्ला जब जानता है यह सब होने वाला है तो यह खिलवार क्यों होता ने कड़ पुतलिया जब आणल्रत लगा Torah सब जानते है तो हम लोग क्यों यह रचारे ड्रामा डायरे क्यों ने मुझे जन्नत में दालता है डायरे क्यों ने दोजञता है बहुत अच्छा सवाल सबसे पहले यह सवाल कि अगर अगर Allah सुबानावत ताला आपको बलेंगा चाहिए यह अदमी अच्छे काम करने वाला है इसको जन्नत में डाला यह अदमी बुरे काम करने वाला है दोजक में डाला और डायरेक अगर दुनिया में आने के बिला जन्नत में डालेंगा दोजक में डालेंगा दोज़क में डाले वाला कहेंगा आप मुझे दोज़क में क्यों डाल रहे मैंने क्या गुणा किया अल्ला ताला खुरान में ये लिखा है आखरत के दिन में आप अल्ला से ये ने कहेंगे क्या वो नाइनसाफी कर रहे आपके जिसम आपके खिलाव गवाई देंगे आपके फेवर में गवाई देंगे आपके आँख, आपके हाथ, आपके हर जिसम के अंग अंग आपके फेवर और खिलाव में गवाई देंगे आपके आगे सब कुछ पष्ट रहेंगा तो आप अल्ला से ये नहें कहेंगे कि आप मुझे दोज़क में क्यों डाल रहें आप कहेंगे मुझे और एक मौका दो अल्ला कहेंगा टेस्ट खतम हो गया अगर डारेक्ट आपको दोज़क में डालेंगे तो आप कहेंगे अल्ला ने मिसाल के दोर पे अगर टीचर जानता है कि ये स्टुडेंट को फर्स्ट आने वाला ये स्टुडेंट फैल होने वाला है अगर डारिक बोलेगा नो टेस्ट आपको पास क्या आपको फैल क्या पास करने वाला इतराज में करेगा फैल करने वाला बोलेगा नमबर दो अल्ला को फाइदा क्या है अल्ला को शैतान ने उसको चैलिंज किया था कि मैं तेरे बंदे को भड़का हूँगा चैप नमर सेवन में लिखा गया है तो अल्ला कहता है का मेरे बंदे को तू भड़का सकेगा ही नहीं जो मेरे बंदे ने उसको बढ़काएंगा इबलीज कहता है मेरे punishment को डिले करो give me respite अल्ला डिले कर लेता है अल्ला क्यों कर रहा है क्योंकि अल्ला ताला के लिए इनसान सबसे बहतरी मखलुक है best creation बाकी creation don't have free will इनसान को free will है तो ये सबसे बहतरी creation है उनको खुशी हो रही के बाकी जो लोग है आपका तीसरा सवार भी इसमें आता है जो फरिश्टे उनको choice ने जो अल्ला के लिए मानना ही पड़ता है जानवर को free will नहीं है जो अल्ला तरह कहेंगा जानवर करेंगा free will नहीं है answer number two answer number three ये टेस्ट जानवरों के लिए नहीं है जानवर के लिए टेस्ट ने सिर्फ इनसान के लिए और जिन के लिए जानवर अगर किसने भी कोई गलत किया एक जानवर ने दूसरे जानवर कोई खिलाफ कुछ सिंग मारी तो आखरत के दिन पे उसका बदला लिया जाएंगा और उनको खत्म किया जाएंगा इन्नों स्वार्ग और नर्क में नहीं जाएंगे इनसान सबसे बहतरी मखलुक है सबसे अच्छा क्रेशन है चरिफ वो जनलत दाजोजक में जाएंगे और सवाल के पहले जो आपने पुचा था कि वो मुस्लिम आपरेटर पीछ टीवी नहीं दिखा रहा है हम क्या करे आफ़ बिलकल सही कह रहे है कि मुसल्मान से ज्यादा गेर मुसल्मान को फायदा हुरा है इसलिए वो मुसल्मान टेलिविशन नहीं दिखा रहा है और मैं कहता हूँ ना कुछ लोग नाम के मुसल्मान रहते पैसे के रहते वो बाकी चैनल शायद उन्हें पैसा देते हम किसको पैसा देते ने हम ना पैसे ते किसी को खरीचते ना किसी को इसलाम फैलाते ना चैनल को पैसा देते God TV जो Christian चैनल है इंडिया में हर साल 28 क्रोर रुपीज दे 28 क्रोर सिर्फ केबिल आप्रेटर्स को पैसा देती है 28 क्रोर 28 क्रोर वो बजट भी ने सिर्फ इंडिया में दिखाने के लिए हम पीस टीवी बोलते हैं हमारा अमन का टीवी हमाँ आपको एक रुप्या देंगे ने दिखाने का दिखाओ नहीं दिखाने का दिखाओ तो ये लोग पैसे के पुझा रहे अब्दुल्राने अब्दुल रुप्या है ये मुसल्मान हो ही ने सकता जो भी है मैं जानता ने उकोंने और आपको सज्जेशन आप क्या कीजे बॉइक काट करो उनको बॉइक काट करो आप परचा निकालो जो पीस टीवी नहीं दिखाता है हम केबल टीवी नहीं लेंगे मैं जानता हूं कि बोसे गहर गहर मुसल्मान केबिल टीवी पे पीच टीवी दिखाते जो केबिल टीवी ऐपरेटर मुझे पूना से कहा गया है वो से गहर मुसल्मान दिखाते ये लोग सिर्फ नाम के मुसल्माने उन्नों पीच टीवी देखेंगे तो साई लाइन पे आएगे खुद भी देखते ने और दूसे लोगों को देखने नहीं देते मैं क्या कहता हूं अगर नहीं देखते आप बिल्डिंग में एक बिल्डिंग में टिश लगाओ एक डिश का खर्टा पांचेजार है वायर दो, वायर का 100 रुप्य और या 200 रुप्य और 600 रुप्य और, साड़े 5000 में 10 लोग देख सकते, एक आदमी कितना देगा 500 रुप्या आप जो केबल अपरेटर को फीज दे रहे न 500 रुप्या, 300 रुप्या वो भी बदो जाएगा, हमारा फ्री चैनल है 5000 रुप्या खर्चा करो 1000 रुप्या वायरिंग के लिए 6000 में 10-15 ब्लोग देख सकते 600 रुप्या, 300 रुप्या खर्चाएगा तैजिए ना, और मैं कहता हूँ कई लोग ने खुद का केबल शुरू किये ये मुसल्मान नहीं दिखा रहा है उसको छोड़ दो और वो ही मुसल्मान मैं मैंनेजर कह रहा था एक केबल आप्टेर मैं जानता ने हमार टीवी दिखाता ने, लेकिन लाइफ टेलिकाल दिखाना चाता है तो मेरे मैंनेजर मनसूर भे ने कहा अजीब बाते आप हमारा केबल दिखाते ने, बोलते पुलिस पर्मिशन देती ने, कि आज आपको पुलिस पर्मिशन मिली, चुप हो गया फिर भी मैंने कहा मैंनेजर से दिखाने दो, अल्ला उसको हजायत दे, दिखा रहा है कि अब लाइफ टेलिकाल दिखाने का है, लाइफ टेलिकाल सो और डिफिकल्ट है, पीश टीवी पे सब हेडिट होता है, यहां कोई गलत चीज़ कह दिया तो सब लोग को सुने में आएगा, तो पीश टीवी पे तीन चार बार दिखा जाता है, कुछ गलत ने, कोई किसी के ली बंदो जाएंगा फिर, तो मैं कोशिश करूंगा जर और मैं दूआ करता हूं कि आप जैसा कहा कि पांच साल से आप में तक्रीर सुन रहें, और आपको लगा के आप जो कहते हैं के धर्मों में गलत बाते होती हैं, और यह मेरा हमेशा कहना है, हर धर्म के ट्रेकेदार स आपको सही रास्ता दिखाए और अमन का मदभ कबूल करने के लिदाद दे कोशिश करता हुथा है क्यों सर्थ